हेलो फ्रेंट्स वल्कम टू ग्रेवाल टिटेरियल आज मैं आपको कोडिंग डिकोडिंग का निक्स पार्ट करा रही हूं लास्ट पार्ट के अंदर जो है हमने अलफाबेट सीरीज में देखा था कि किस तरीके से कोडिंग डिकोडिंग हमें करनी है आज जो है हम एक संटें वो आता है जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाया गया है F.O.R. स्टैंड फॉर ओल्ड इस गोल्ड यानि कि ओल्ड इस गोल्ड को हम फोर से रिप्रेजंट कर रहे हैं F.O.R. अलग-अलग लेटर से आपको दिख रहे होंगे निक्स आता है R.O.T. R.O.T. का मतलब क्या है? G.O.R. अब आपको फर्स्ट ही यह देखनी होगे कि कौन सा वर्ड जो है रिपीट हुआ है तो फर्स्ट जो संटैंस है हमारा ओल्ड इस गोल्ड और ओल्ड इस गोल्ड इस प्योर दोनों के अंदर जो है इस और गोल्ड दोनों रिपीट हुए हैं मिक्स आमारा आता है R.O.M. R.O.M. का मतलब क्या है? G.O.L.D. इस गोस्टली तो आपको बताना है कि प्योर ओल्ड गोल्ड इस कोस्टली को हम क्या लिखेंगे? यानि कि क्या बताना आपको? प्योर ओल्ड गोल्ड इस कोस्टली उसको हम किस तरीके से शो करेंगे? तो सबसे पहले हम आते हैं इस चीज के उपर कि गोल्ड जो है वो तीनों के अंदर है इस जो है वो तीनों के अंदर है तो इसके अंदर हम क्या करेंगे जो is होगा उसको हम क्या करेंगे o से represent करेंगे इसका reason यह है कि old is के जो is है वो gold से पहले है अगर ऐसा कोई sentence आता है जिसमें तीनो word जो है इकटे दिये गए है मतलब कि हर sentence में दिये गए है तो जो हम first alphabet जो हमारा है उसको हम consider उसी word से करेंगे जो उस sentence में पहले दिया गया है इसी तहिए से जो है gold को हम represent कर रहे है जैसे कि gold जो है first में भी है second में भी है और third line में भी given है तो आर जो है वो तीनो लाइन में given है य traffika निर कि आर first में भी था second मे भी था third में भी था तो gold क्या हो गया हमारा R हो गया next हमारा आता है जब हमें first line में ये पता चल चुका है is or gold क्या है ये और R क्या है हमारे is or gold है तो F जो बचता है वो हमारा क्या है old है तो जहाँ पर हमारा old आया हुआ है वहाँ पर हम F लिकेंगे next हमारा जो होगा नेक्स जो रो है उसके प्योर हमारा दाल क्या है इसका मतलब ट इल्ग करेंगे थे दूर में К लिखेंगे उससे next हमारा gold को R लिखेंगे is को हम O लिखेंगे और costly को हम M लिखेंगे आपसे यही पूछा गया था कि pure old gold is costly को हम किस तरीके से लिखेंगे तो यह जब option आपको even होगा यह हमारा correct option हो जाएगा hope so आपको जो यह question समझ आया होगा कि किस तरीके से हमें इनको solve करना है next हमारा question है coding and decoding का यह second question है आज के लिए यह बोला गया है if goat is called and यानिकि goat बकरी को हम जो है चीटी बुला रहे हैं and is called tiger नेक्स्ट हमारा आता है tiger is called deer नेक्स्ट हमारा आता है deer is called cow नेक्स्ट आता है हमारा question कह रहे है विच विच ओफ देम इस कार्निवोर्स अनिमल अब आपको यह बताना है कि इन में से कौन सा कार्निवोर्स अनिमल है तो सबसे पहले अब इंगार नेक्स्ट हमारे कैसे पहले हैं को देखना होगा कि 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 कहते हैं आपको इंगार कार्निवोर्स अनिमल होगा आपको यह देखना है यानि कि ये पुच्छे कि कौन सा मास हरी यह गोट डिया गया आंट दिया गया MA grounded दिया गया तो यह सारे यह मास ऊगिर नहीं खाते हैं लेकिन टाइगर जो है वह मैस खाता है तो टाइगर के को पर कर रहा है यह हमारा डियर शो कर रहा है तो इसका आंसर जो होगा वह डियर होगा हुप सो आपको जो एक कोर्षन समझ आया होगा इस टाइब का एक कोर्षन जो है हर एक्जाम में पुछा जाता है जहां जाये हमारे carnivores है और उसके बाद टाइगर को कौन शो कर रहा है दियर शो कर रहा है तो दियर हमारे जो करेक्ट ओप्शन हो जाएगा इसी तरीके का हम एक और कोर्षन करते हैं देखिए आज के लिए हमारे थर्ड कोर्षन है इसके अंदर दिया गया है ब्लैक इस कोल्ड रेड या is called brown brown is called yellow yellow is called blue blue is called green what is the color of milk अब हमें यह बताना है कि milk का color क्या है यह हमसे कोशन पूचा गया है कि color बताओ milk का कौन सा है आपको पता है कि milk का color कैसा होता है white होता है और white को यहाँ पर कौन पूचा गया है इसका जो कर्छा गया है तो इसका कौन पूचा गया था इसका रिलेटिड कोशन था और उसका color पुछा गया था कि sky कौन से color का है तो ऐसा caution जो है एक आता ही है reasoning में हमारे exams के अंदर तो इस तरीके के caution को जो है आप practice करके देखें इसमें बस normally होता है कि आप से जिसके last question हमने किया है जिसके अंदर carnivores पुछा है उसने इसके अंदर milk का color पुछा है इसे तरीके से उस caution के अंदर sky का color पुछा गया था कि sky कौन से color का है तो ये एक caution हमारा जरूर आता है next हमारे caution दिया गया है इसके अंदर tree is very beautiful है और this is a strong tree इस तरीके से आपको एक sentence दिया है और उसके नीचे कुछ code words का use किया गया है जिसके आपको दिख रहा होगा का ना दा टा उसके बाद ये पाथ सा तो इस तरीके के wording आप से आपको दिये गये है अब इसने जो caution पुछा है वो आप से ये पुछा है कि जो beautiful है beautiful को कौन represent कर रहा है आपको ये find out करना है अब आपको ये नहीं करना कि directly ये जो है यही beautiful को represent कर रहा है ऐसा इसके अंदर नहीं होता आपको choose करना होगा कि कौन सा letter किस तरी कौन सा जो word है वो किसको represent कर रहा है आपको पहले ये देखना होगा अब देखिए सबसे पहले हम यह देखेंगे कि इसके अंदर जो है इस वाले के अंदर इस रिपीट हुआ है और साथ के साथ ट्री भी जो है रिपीट हुआ है अब जो है हमारे पास जो है information given है यह repetition में आए हैं दो वर्ड तो यहां पर भी repetition में यह आए हैं यह रहा एक ना और एक का इसके अलावा जो है हम नहीं बता सकते कि दा और ताम इसमें से टी ए में से कौन सा वर्ड जो होगा वो इसको रिप्रेजंट करेगा तो हम इसका option जो है data inadequate answer जो है टिक कर कहेंगे क्योंकि हमारे data जो है completely दिया नहीं है यह निकि data जो है incomplete है अगर यह जो है मान लेते हैं कि very भी हाँ पर लिखता और यह word को यह repeat कर देता अगर ऐसे होता तो हमें यह पता चल जाता कि beautiful को कौन रिप्रेजंट कर रहा है यह वाला word रिप्रेजंट कर रहा है लेकिन इसने जो है ऐसा कुछ इसके अंदर नहीं दिया बस दो ही words को हम पता लगा पाए तो इसलिए beautiful को हम यह नहीं कह सकते है कि वो दा है या फिर ता है तो इसलिए हमारा answer के आएगा option हमारा data in educate correct होगा आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि आप हमेशा ही options में ना उलजहें क्योंकि कई बार data भी हमारा incomplete दिया मिलेगा आपको जिसके इस question में दिया गया है next हमारे fifth question दिया गया है इसके अंदर आपको जो है number दिये गया है six four and three number आपको given है next आपको five nine and three given है फिर next आपको five six seven given है तो अब आपको क्या है इसके सामने कुछ word दिये गया है कुछ sentence दिया गया है आप कह सकते है first हमारा आते है she is beautiful next आते है he is handsome फिर next आते है handsome meet beautiful यह आपको जो है given है अब आपको यह बताना है कि जो meet है यह किसको represent कर रहा है या कि इसको कौन represent कर रहा है आपको यह बताना है same हम वही तरीका apply करेंगे यह देखे जो first or second line है इसमें three को repetition में डाला गया है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा is जो है दोनों में आया है तो हम कह सकते हैं जो three है वो हमारा क्या है is है next आता है अप जो five है five दोनों में given है जो ये वाला है और ये वाला फाइफ इन दोनों में गिवन है और जो हैंसम है वो इन दो में गिवन है तो यह हम फाइफ को रिप्रेजंट कर सकते हैं कि यह जो है रिप्रेजंट किसको कर रहा है हैंसम को रिप्रेजंट कर रहा है नेक्स आता है हमारा इसी तरीके से 6 जो है वो इस संटेंस में भी गिवन है और इसमें भी गिवन है अब आपको ये देखना हुगा कि इस वाले और इस वाले में कौन सी चीजे जो है मैच हो रही है तो beautiful जो है दोनों में मैच हो रहा है यानि कि जो हमारा 6 नमबर है वो किसको represent कर रहा है beautiful को अब आप से पूछा गया था कि meet को कौन represent कर रहा है यानि कि हमारा जो number 7 है वो represent कर रहा है क्योंकि हमें पदा चल चुका है कि 5 को कौन कर रहा है handsome कर रहा है और जो 6 नमबर है वो किसको कर रहा है beautiful को कर रहा है तो इसके अंदर 7 ही नमबर बच्चा है और यह जो 7 नमबर है यह इसके अंदर एक ही वर्ड बच्चा था मीट और इसी का इनों ने पूछा था आपको आज के कोशन्स अच्छे से समझ आए होंगे अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंड में जरूर पूछे साथ की साथ अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करें थैंक्स फूर वोचिंग